हेलो, RBL Bank में एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खोलना है और कंफ्यूज हो कि यहाँ पे आप कैसे अपना एक खाता घर बैठे पाँच मिनट के अंदर खोल सकते हो, तो बिल्कुल सही वीडियो पे आप पहुँच चुके हैं। अब देखिए, RBL Bank के बारे में बात करें तो यहाँ पे मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट पाँच हजार रुपए रखी गई है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आपका ये पाँच हजार वाला अकाउंट बिल्कुल जीरो बैलेंस के साथ ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप बहुत ही आसानी से RBL Bank के अंदर अपना एक जीरो बैलेंस अकाउंट खोल सकते हैं। RBL Bank में अगर आप अपना एक खाता खोलते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारी फैसिलिटीज मिल जाती है, जैसे कि आपको इस अकाउंट के अंदर पासबुक की सुविधा, एटीएम कार्ड की सुविधा और चेकबुक की सुविधा मिल जाती है। यहाँ पे आप विदाउट बैंक विजिट की अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं और यहाँ पे आप अकाउंट खोलने के तुरंत बाद ही फोन पे, गूगल पे, पेटीएम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि RBL Bank आपको वर्चुअल एटीएम कार्ड की सुविधा देती है तो आप अकाउंट खोलने के तुरंत बाद ही इस अकाउंट से ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। RBL Bank में सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने आपको लिंक दिया है और आप क्लिक करोगे तो डायरेक्टली अकाउंट ओपनिंग पेज पे आ जाओगे। अब देखो, यहाँ पे आपको सेविंग अकाउंट पे सेवन परसेंट तक का रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाएगा और आप अपने इस अकाउंट को जीरो बैलेंस के अंदर इजीली कन्वर्ट कर सकते हो। आप देख सकते हो कन्वर्ट जीरो बैलेंस अकाउंट। तो यहाँ पे आपको ओपन नाउ पे क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखो, सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी ईमेल एड्रेस फिल करनी है। अपने खाते के में आपको जो भी ईमेल आईडी लिंक करवानी है ईमेल आईडी फिल कर लेना, अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना और सबसे नीचे प्रोमो कोड का ऑप्शन है, इसमें आपको कुछ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है और डायरेक्टली आप यहाँ से गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना। तो यहाँ पे आप जैसे ही अपनी मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर लेते हैं, अब आपको तीन स्टेप्स के अंदर अपना अकाउंट ओपन करना है। पहला स्टेप में आपको अपनी आधार कार्ड और पैन कार्ड की डिटेल्स फिल करनी है, जिसमें आप अपनी बारह डिजिट का आधार संख्या और नीचे आप अपना कंप्लीट पैन नंबर फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो आप जैसे ही यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, आपके आधार कार्ड से जो भी नंबर जुड़ा होता है उस पे आपको छह अंक का एक ओटीपी मिलेगा, अपना ओटीपी फिल कर देना और उसके बाद यहाँ से आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना। आधार कार्ड को ओटीपी के साथ वेरीफाई करने के बाद आपके स्क्रीन पे आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे दिख जाएगा। अब देखो, यहाँ पे अगर अपना दूसरा एड्रेस आप देना चाहते हो तो आप कम्युनिकेशन एड्रेस वाले ऑप्शन में इसको अनटिक करके एक नया एड्रेस यहाँ पे दे सकते हैं। बाकी अगर आपके आधार कार्ड में जो आपका एड्रेस है उसी एड्रेस पे आप रहते हैं तो इसमें आपको कुछ भी छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली आप यहाँ से सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना। अब देखो, यहाँ पे आप जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो, अब आपको यहाँ पे अकाउंट वेरिएंट सेलेक्ट करना होता है। तो RBL Bank के अंदर यहाँ पे आप अपना प्राइम डिजिटल सेविंग अकाउंट खोल सकते हो। इसमें अगर हम मंथली एवरेज बैलेंस की बात करें तो पाँच हज़ार रुपये आपको अपने अकाउंट में मेंटेन करने हैं, लेकिन यहाँ पे आपको एक एडिशनल ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे अगर आप कम से कम दो हज़ार रुपये की एसआईपी या फिर आरडी स्टार्ट कर देते हो तो आपका ये जो अकाउंट है कंप्लीटली जीरो बैलेंस अकाउंट के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा सेविंग अकाउंट है जिसमें आपको बहुत सारी फैसिलिटीज RBL bank ऑफर करता है। जैसा कि यहाँ पे आपको एक क्लासिक डेबिट कार्ड मिलेगा जिसका लिमिट आपको आज के टाइम में बहुत अच्छा खासा है। और यहाँ पे आपको फ्री फंड ट्रांसफर मिलेगा जैसे कि यूपीआई या फिर एनईएफटी। और RBL bank आपको टाइम टू टाइम अपने सेविंग अकाउंट पे कैशबैक ऑफर्स और वाउचर भी देती है, तो यहाँ पे आपको सारी फैसिलिटीज मिल जाएगी। तो अब देखो यहाँ पे आपको open prime digital saving account पे क्लिक करना है। आपके सामने कंप्लीट एक फॉर्म आ जाएगा जिसमें आपका ऊपर नाम रहेगा। अब आप नीचे आते हो तो यहाँ पे आपको अपनी कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी फादर्स नेम फिल करना है, नीचे अपनी मदर्स नेम फिल करना है, मैरिटल स्टेटस में आपको बताना है कि आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो। अगेन आपको नीचे एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना है कि आप क्या काम करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप स्टूडेंट हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड, फिर रिटायर्ड या हाउस वाइफ, जो भी हो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ऑक्यूपेशन टाइप का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे भी कंप्लीट आपको ऑक्यूपेशन दिख जाएगा। आपका जो भी होगा आप सेलेक्ट करना। सोर्स ऑफ इनकम में आपको बताना है कि आपका पैसा कहाँ से आता है, वो आप सेलेक्ट करेंगे। अपना एनुअल इनकम यहाँ पे आपको बताना है कि आपका एनुअल इनकम कितना है, वो सब यहाँ पे आपको फिल करना है। देखो जब आप नीचे आते हो तो यहाँ पे सी के वाई सी का ऑप्शन आता है, इसमें आपको कुछ भी फिल करने का ज़रूरत नहीं है। उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको ब्रांच सिलेक्शन करने का ऑप्शन आएगा, तो आपका जो भी नज़दीकी ब्रांच होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। नीचे आप आते हो तो यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आप अपने अकाउंट में नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं, तो अगर आप चाहते हो तो यहाँ से आप यस करेंगे, वरना आप यहाँ से नो कर देंगे। अगर यहाँ पे दोस्तों आप यस करते हो तो नॉमिनी का नाम, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ और नॉमिनी के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है वो फिल करना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, अब आपको यहाँ पे अपनी कार्ड की ट्रांजैक्शन सेट करना होगा। देखिए अगर आपको यहाँ पे इंटरनेशनल भी ट्रांजैक्शंस करना है तो यहाँ पे आपको इंटरनेशनल और डोमेस्टिक का दो ऑप्शन आता है। मेरा माने तो यहाँ पे आप इंटरनेशनल सेलेक्ट करना, क्योंकि अगर आप इंटरनेशनल सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आपको इंटरनेशनल प्लस डोमेस्टिक दोनों फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी। अब आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपसे पूछा जाता है क्या आप भविष्य में RBL bank के क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप डेफिनेटली यस कर लेना, क्योंकि यहाँ पे इनका क्रेडिट कार्ड है उसका भी ऑफर्स आपको मिल जाएगा। नीचे जब आप आते हो तो यहाँ पे आपको एम्प्लॉई आईडी का ऑप्शन आता है, इसमें आपको कुछ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है और डायरेक्टली यहाँ पे आप सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना। अभी तक आपने जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे फिल किया है सारा इन्फॉर्मेशन आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। आपको नीचे इनका टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे आप कंफर्म एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा सक्सेसफुली अकाउंट ओपन हो चुका है और यहाँ पे हमारा account number, customer ID, even यहाँ पे हमारा आईएफएससी कोड भी हमें मिल चुका है।
अब देखिए यहाँ पे आपको एक वन टाइम डील भी आता है, जिसमें अगर आपको यहाँ पे तीन सौ निन्यानवे रुपये आप पे करते हो, इसमें आपको हॉस्पिटलिटी का जो बेनिफिट्स है वो आपको मिल जाता है, जिसमें आपको डेली कैश बेनिफिट दस हज़ार रुपये का दिया जाता है। और यहाँ पे आपको एक पॉलिसी भेजा जाता है जिसका एनुअल तीन सौ निन्यानवे रुपये यहाँ पे लिया जाता है। तो यहाँ पे अगर आपको ज़रूरत है तभी आप इसको लेना, वरना आप डायरेक्टली स्किप टू वीडियो केवाईसी पे क्लिक कर देना। अब आप जैसे ही क्लिक करोगे आपको वीडियो केवाईसी में क्या-क्या आपके पास होना चाहिए, तो सबसे पहले आपके पास आपका ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, आपके पास एक वाइट पेपर और पेन होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आपको एक शांत जगह पे अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे अगर अभी आप अपनी वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप कंप्लीट नाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पे हम डू इट लेटर पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप जैसे ही डू इट लेटर पे क्लिक करेंगे आपके ईमेल पे एक लिंक भेज दिया गया है और आपको जब भी कभी टाइम होगा आप लिंक पे क्लिक करेंगे और डायरेक्टली अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे। तो दोस्तों आपका जैसे ही वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाता है आप RBL bank के मोबाइल बैंकिंग में लॉगिन हो जाएंगे और वहां पे आपको आपका वर्चुअल कार्ड मिल जाएगा और इंस्टेंट ही आप अपने अकाउंट को यूज कर पाएंगे। सात दिन के अंदर यहाँ पे RBL Bank अपना वेलकम किट आपके एड्रेस पे भेज देता है, जिसमें आपका चेकबुक और आपका एटीएम कार्ड आपको मिल जाता है और यहाँ पे अपने इस अकाउंट को आप आसानी से यूज कर सकते हैं। अगर इन फ्यूचर अपने अकाउंट को आपको जीरो बैलेंस के अकाउंट के तौर पे यूज करना है तो यहाँ पे आप एसआईपी कर सकते हो मिनिमम दो हज़ार रुपये से, या फिर आप अपना आरडी कर सकते हो। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप RBL Bank के अंदर अपना एक सेविंग अकाउंट वो भी घर बैठे पाँच मिनट के अंदर खोल सकते हैं। हमें उम्मीद है कि हमारा ये एफर्ट आपको बहुत ही पसंद आया होगा। इस वीडियो को दोस्तों हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.